नमस्कार, मैं रविंद्र दाधीच आपका हमारे इस चैनल पे हार्दिक स्वागत करता हूं। होलाष्टक क्यों इतना इम्पोर्टेंट है और क्या इसकी महत्ता है वो मैं आपको बताता हूं। देखिए, होली के आठ दिन पहले से मांगलिक कार्य रुक जाते हैं, यानी होली का डंडा जब स्थापित हो जाता है उसके बाद कोई भी तरीके का मांगलिक कार्य, शुभ कार्य जो है वो रोक देना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए। हमारे जो सोलह संस्कार होते हैं, यानी जन्म से लेकर के जन्म, स्नान, आपका कर्णवेद, शादी, इनमें दो को छोड़ करके, यानी जन्म और मृत्यु के कार्यक्रम को, क्रियाक्रमों को छोड़ करके बाकी सारे जो मांगलिक काम हैं वो होलाष्टक में नहीं करने चाहिए। किसी भी तरीके का भूमि का लेन या देन, ये खरीदना या बेचना, वो नहीं करना चाहिए। होलाष्टक के अंदर शिलान्यास, भूमि पूजन, नींव का पूजन, वो भी बिल्कुल नहीं करना चाहिए। कोई भी फैक्ट्री, ऑफिस, दुकान, शोरूम, मॉल, इसमें या तो इनका चालू करना, काम चालू करना या इसकी शुभारंभ करना, वो नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। गाड़ी खरीदना, जो भी हमारे भौतिक काम है, जिनसे भी हमारे लग्जरी वाले काम है, वो इस होलाष्टक के समय में बिल्कुल नहीं करना चाहिए। और वो क्यों नहीं करना चाहिए, इसके पीछे दो कथा है। सबसे पहली कथा है कि जब कामदेव, जब भगवान शंकर को जगाने के लिए गए तो उन्होंने अपना तीर से भगवान शिव की छाती के ऊपर उन्होंने बाण चलाया, तो भगवान शिव जो है वो क्रोधित हो गए। भगवान शिव क्रोधित हो गए और रामायण में एक बड़ी सुंदर एक लाइन तुलसीदास जी ने लिखी है कि तब शिव तीसर नयन उघारा, चितवत काम भयं जनिछारा। यानी भगवान शिव ने अपना तीसरा नेत्र यानी तीसरी आंख खोल करके और कामदेव को भस्म कर दिया। तो जब कामदेव को भस्म कर दिया तो संसार मानो रुक सा गया, क्योंकि जब काम ही नहीं रहा, किसी के मन में इच्छा ही नहीं रही किसी काम करने की, किसी चीज की लालसा ही नहीं रही, तो संसार मानो रुक सा गया। तो कामदेव की जो पत्नी थी रति, वो उसने बड़ा विलाप किया। बड़ा विलाप करके और उसने भगवान शंकर की, शिव की उन्होंने तपस्या करी।
इस तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने आठ दिन के बाद पूर्णिमा के दिन यानी होली के दिन रति को वरदान दिया कि आपके पति जिंदा होंगे। तो ये जो समय रहा वो बिना कामदेव का रहा। भगवान शिव ने जैसे ही उसका दुख दूर किया तभी से ही संसार में जो है खुशियों की लहर दौड़ पड़ी। तो ये एक मान्यता है कि इस समय अगर कोई काम करते हैं तो कामदेव का उसमें अभाव रहता है, यानी किसी भी चीज़ की इच्छा नहीं रहती। यानी कोई भी मकान बनाते हैं, घर बनाते हैं, कुछ भी मांगलिक कार्य करते हैं, तो भाई उसमें इच्छा ही नहीं है किसी काम करने की, तो उस काम करने का फायदा भी नहीं मिलता, मन ही नहीं रहता। दूसरा जो पुराणों में किस्सा मिला है, जो कथा मिली है, वो कथा ये है कि जब भक्त प्रहलाद ने अपने पिता को भगवान नहीं मानना माना और भगवान विष्णु को ही अपना सर्वस्व माना, तो भगवान विष्णु को जब सर्वस्व माना तो उसके पिता जो है हिरण्यकश्यप जो है वो इस बात से बड़ा क्रोधित हुए। बड़े क्रोधित होकर के उन्होंने भक्त प्रहलाद को अलग-अलग तरीकों से यातना यानी परेशान करना चालू किया, उनको अलग-अलग पीड़ा देना चालू किया। तो इसकी जो शुरुआत उन्होंने करी वो होली से आठ दिन पहले से उन्होंने इसकी शुरुआत करी। आठ दिनों तक भक्त को बड़ी यातना दी और ये यातना उनकी जब रुकी जब होलिका का दहन हुआ। होलिका का दहन होने के बाद भक्त प्रहलाद की यातनाएं रुकी। इसीलिए इस रात्रि को जब होलिका जली, इस रात्रि को दारुण रात्रि कहते हैं, यानी परेशानी वाली रात्रि कहते हैं, दुख देने वाली रात्रि कहते हैं। तो भक्त प्रहलाद को, एक भक्त को बड़ा कष्ट हुआ। तब से ये परिपाटी चल गई कि इस समय के अंदर कोई भी मांगलिक कार्य करने नहीं चाहिए, क्योंकि एक भक्त जब कष्ट पाया, भगवान विष्णु का जो परम भक्त जब कष्ट पाया, तो इस समय के अंदर कोई भी मांगलिक कार्य करने नहीं चाहिए। अगर करते हैं तो भगवान विष्णु का इसमें आशीर्वाद नहीं प्राप्त होता। इस समय क्या करें? इस समय पूजा, दान पुण्य, जाप, ये बड़े ही अच्छा रहता है अगर इस समय करें, क्योंकि इसका कई गुना प्रभाव, कई गुना फल इन आठ दिनों में करने से प्राप्त होता है। एक देखें कि एक साइंटिफिक कारण भी है। वैज्ञानिक कहते हैं कि ये जो समय है एक संधि काल है, यानी ये दो ऋतुओं का मिलन हो रहा है।
ये गर्म, सर्दी से गर्मी का मिलन हो रहा है। तो संधि काल जो है वो बड़ा ही बड़ा ही पावरफुल होता है, बड़ा ही अच्छा भी होता है। इस समय पूजा पाठ करने का बड़ा अच्छा प्रभाव रहता है। तो जब दो ऋतुएं मिलती है तो उस समय क्या होता है कि वातावरण में, एटमॉस्फेयर में अलग-अलग ऐसे कण बिखरे रहते हैं कि जिससे परेशानियां खूब रहती है, शारीरिक बीमारी खूब रहती है। देखिए इस समय जब मौसम चेंज होता रहता है तो आप नोटिस करें कि बीमारियां खूब होती है, किसी के जुकाम हो रहा है, किसी के बुखार हो रहा है। तो ये वातावरण में ऐसे कण रहते हैं कि जिसकी वजह से एक नेगेटिविटी फैली रहती है। अगर आप देखेंगे तो किसी न किसी परिवार में कोई ना कोई शख्स फैमिली मेंबर के हेल्थ के इश्यूज छोटे-मोटे जरूर रहते हैं, वो इन्हीं दिनों में ज़्यादा रहते हैं। तो इसलिए भी इन दिनों का प्रभाव ये कि इस समय क्योंकि नेगेटिविटी ज़्यादा रहती है तो ऐसे समय में कोई ऑस्पिशियस काम, कोई मांगलिक कार्य नहीं करना चाहिए। जैसे ही होलिका दहन हो जाता है, उस दहन की रात्रि को छोड़ के अगले दिन धुलंडी मना करके, रंगों से खेल करके, नए मौसम का शुभारंभ करके फिर हमें कोई भी मांगलिक कार्य प्रारंभ करना चाहिए। होलिका दहन का ये विशेष महत्व है कि इस समय जो भी पाठ करते हो उसका कई गुना, हजारों गुना उसका प्रभाव रहता है, क्योंकि सारी सिद्धियां, क्योंकि सारी सिद्धियां इस समय खुली हुई रहती है। देखिए कोई भी मंत्र जाप करते हैं, वो मंत्रों को भगवान शिव ने बांधा हुआ है, कीलक करा हुआ है, या शिव के प्रभाव से सारे मंत्र बंधे हुए हैं। पर ये जो सिद्धि रात्रि होती है, इन सिद्धि रात्रि को अगर कोई भी मंत्र का जाप किया जाता है तो सारी सिद्धियां खुली रहती है। और सारी सिद्धियां जो खुली रहती है वो जो भी साधक या जो भी उसकी कामना करता है उसका काम, मनचाहे काम जल्दी ही पूरे हो जाते हैं। उसका जो भी सिद्धि का मतलब उसका काम फॉर श्योर, फॉर श्योर 100% होगा ही होगा, क्योंकि इसे कोई सिद्धि कहते हैं। इस रात्रि के पाठ करने से जो भी आपके मन की कामना है, जैसे कि किसी का स्वास्थ्य गड़बड़ है और मंत्र जाप से उसको लाभ प्राप्त नहीं हो रहा है, तो इस रात्रि को अगर जाप करते हैं तो वो मंत्र सिद्ध हो जाता है। किसी के आर्थिक तंगी है, पैसों की बहुत कमी है, तो लक्ष्मी जी का अगर पाठ करते हैं इस रात्रि को तो लक्ष्मी जी का मंत्र सिद्ध हो जाता है। और अगर आप नोटिस करेंगे कि साल भर के अंदर अंदर धीरे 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 उनकी लक्ष्मी की जो कमी है वो सही होने लग जाती है।
क्योंकि सिद्धि रात्रि है। ऐसी ही चार सिद्धि रात्रियां हैं, जिसमें एक दीपावली की रात्रि, एक जन्माष्टमी की रात्रि और एक शिवरात्रि। होली की रात्रि तो सब सिद्धियों की दाता है। इसमें जो तांत्रिक कार्य कर रहे होते हैं उनके लिए भी ये रात्रि जो है विशेष फलदायी है, क्योंकि भक्त प्रहलाद को कष्टों से मुक्ति मिली। तो हमारी ये आशा है कि आप भी इस रात्रि का अनुष्ठान करें, आप भी इस रात्रि को सोए नहीं, जागे रहें और इस पूरी रात्रि को आपका जो भी मन में अभिलाषा है वो अभिलाषा आप जो भी मंत्र जाप करेंगे उस मंत्र जाप के प्रभाव से वो अभिलाषा पूर्ण हो जाएगी और मंत्र जाप के ये जो आपकी अभिलाषाएं पूर्ण हो जाएगी और बहुत ही जल्दी सिद्धि मिलेगी। तो आप इस रात्रि का जरूर अनुष्ठान करें। हवन करने से बहुत ही विशेष प्रभाव मिलता है। नदी किनारे बैठने से भी और बड़ा विशेष प्रभाव मिलता है। शिव सन्मुख यानी शिव जी के पास में बैठ करके भी अगर मंत्र जाप करें इस रात्रि को तो बड़ा ही विशेष प्रभाव प्राप्त होता है। तो आप इन सब चीज़ों का करें और मेरा पूरा विश्वास है कि इन सब मंत्रों के जाप से, इन सब नियमों को पालन करते हुए आपकी मनचाही सिद्धि आपको जरूर प्राप्त होगी। नमस्कार।